क्या आपको भी जिम जाना या फिर एक्सरसाइज करना पसंद है? तो ये वीडियो आपके लिए ही है। आज हम बात करेंगे पुशअप्स करने के फ़ायदों के बारे में। पुशअप्स करना हमारे शरीर को कई फ़ायदे पहुंचाता है। पुशअप्स शरीर में लचीलापन लाने के साथ साथ बॉडी के ऊपरी हिस्सों को भी मजबूत बनाता है। पुशअप्स करने के बहुत सारे फ़ायदे हैं जिनको आज हम पूरी डिटेल्स में जानेंगे। बस वीडियो में आखिर तक बने रहें। और अभी तक आपने अगर हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें, क्योंकि टाइम टू टाइम सेहत से जुड़ी सभी जानकारियां आपको हमारे चैनल पर मिलती रहती हैं। तो चलिए जानते हैं पुशअप्स करने के ज़बरदस्त फायदों के बारे में। ज्वाइंट्स मजबूत होते हैं। जी हाँ, पुशअप्स करने से बॉडी के सभी ज्वाइंट्स मजबूत होते हैं, क्योंकि जब आप पुशअप्स करते हैं तो इन हिस्सों पर अधिक बल पड़ता है, जैसे कंधे, एल्बो और कमर के आसपास के हिस्से। इसी वजह से इन सभी जॉइंट्स को बहुत अच्छे से मजबूती मिलती है। वजन कम करने में मददगार। अगर आप वजन कम करना चाहते हैं तो पुशअप्स करना आपके लिए एक बेहतरीन विकल्प है, क्योंकि इसे करने से आपकी अंदरूनी मांसपेशियां बढ़ती हैं और पेट की चर्बी के साथ साथ कैलोरी तेजी से बर्न होती है। वजन कम करने के लिए आपको कम से कम 15 से 20 पुशअप्स करना चाहिए। मसल्स मजबूत होती हैं। पुशअप्स एक्सरसाइज एक ऐसी एक्सरसाइज है जिसे करने से आप एक साथ कई मसल्स को मजबूत बना सकते हैं। जब आप पुशअप्स करते हैं तो इससे आपके पेट, छाती, हिप्स और कंधों की मसल्स पर बल पड़ता है, जिससे इनमें मजबूती आती है। कमर दर्द से राहत। अगर आप लंबे समय तक एक ही पोजीशन में बैठते हैं या लेटे रहते हैं तो इस वजह से कमर का लचीलापन कम हो जाता है और कमर दर्द होने लगता है। इसीलिए पुशअप्स करने से कमर में लचीलापन बढ़ता है और कमर दर्द से राहत मिलती है। दिल के लिए फायदेमंद। पुशअप्स करने से कार्डियोवैस्कुलर डिजीज से बचा जा सकता है, क्योंकि जब आप पुशअप्स करते हैं तो मसल्स टिश्यू तक ब्लड की सप्लाई बेहतरीन तरीके से होने लगती है, जिससे दिल से जुड़ी तमाम बीमारियों से बचा जा सकता है। अब ये भी जान लेते हैं कि हर दिन हमें कितने पुशअप्स करने चाहिए। अगर आप स्वस्थ हैं तो दिन में 50 से 100 पुशअप तक कर सकते हैं, लेकिन अगर आप डेली 20 से 40 पुशअप्स भी करते हैं तो ये भी काफ़ी होता है। लेकिन पुशअप्स करते समय ध्यान रखना चाहिए कि एक्सरसाइज सही से हो, कोई गलती ना करें, नहीं तो आपको इंजरी भी हो सकती है। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं आपको जानकारी मिल गई होगी कि पुशअप्स करने के कितने फायदे हैं। अगर आपको वीडियो और जानकारी पसंद आई हो तो हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करें। Thank you.